कालू कौवे की माँ ने दूसरे जंगल से स्पेशल हलवाई पक्षी चाचा छमछम को बुलाया था। कड़ाही चूल्हे पर चढ़ाई हुई थी, लड्डू बन रहे थे। कालू कौवे की माँ आज बहुत खुश थी क्योंकि उसका बेटा आज विदेशी जंगल से डॉक्टर जो बनकर आ रहा था। कालू कौवे की माँ चिड़िया के घर लड्डू लेकर जाती है। माँ जी, ये लड्डू किस खुशी में है? मेरा कालू आ रहा है आज। आज मेरा कालू विदेशी जंगल से डॉक्टर की पढ़ाई करके आ रहा है। क्या क्या कालू आज आ रहा है? तो और क्या, हम कौवों में पहला कौवा डॉक्टर बना है मेरा कालू, वरना सारे कौवे एक नंबर के आलसी और अनपढ़ होते हैं। ये तो बहुत खुशी की बात है माँ जी। फिर कौवे की माँ तोते के घर जाती है, उसे मिठाई देती है और फिर कबूतर के पास। ऐसे कालू कौवे की माँ पूरे जंगल में लड्डू बांटती है। शाम तीन बजे की फ्लाइट से कालू कौवा भी पहुंच जाता है। सभी पक्षी कालू कौवे की माँ के साथ कालू को welcome करने के हुए थे। हवाई जहाज से उतरते ही कालू कौवा दूर से ही हाथ हिलाता है।
ना ना, मेरे पास ना आना, कीटाणु लग जाएंगे, मुझसे दूर रहना।
कालू बेटा, ये सब तुम्हारे दोस्त तुमसे मिलने के लिए ही तो आए हैं।
मिल लिया है माँ, मैंने इनसे मिल लिया है।
कालू कौवे, जब हमारे साथ गंदे तालाब में नहाते थे तब तो कीटाणु नहीं लगते थे तुम्हारे।
चार जमातें क्या पढ़ ली, तुम्हारी तो हवा ही खराब हो गई कालू। हम कब से यहाँ फूलों के हार लिए खड़े हैं और तुम्हें कीटाणु की चिंता है।
मगर कालू कौवा अपनी माँ को साथ लेता है, अपना बैग रखता है और ऑटो में बैठकर चला जाता है। घर पहुंचते ही कालू की माँ कालू से कहती है, कालू बेटा, आपको पक्षियों के साथ ऐसे नहीं करना चाहिए था।
माँ, मैं डॉक्टर हूँ, मैं जानता हूँ क्या अच्छा है क्या बुरा। ये गरीब पक्षी बहुत गंदे होते हैं, कई बीमारियां होती हैं इन्हें, इनके तो बाल बाल में कीटाणु होते हैं। माँ, अब मैं थका हुआ हूँ, मुझे सोने दो।
अपनी माँ से ऐसे कहते हुए कालू कौवा दूसरे कमरे में जाकर लेट जाता है।
कालू जी, अब पता चलेगा कि तू कैसे डॉक्टर बनता है इन पक्षियों के सामने। माँ नहीं जानती कि मैं तो विदेश में जाकर पढ़ने की बजाय घूमने में टाइम गुजार कर आ गया हूँ। कल देखेंगे, जो होगा देखा जाएगा।
कौवा डॉक्टर सो जाता है। कालू कौवा जंगल के बीच में एक क्लिनिक बनाता है और उसके सामने एक बड़ा सा बोर्ड भी लगवाता है जिस पर लिखा हुआ था, डॉक्टर कालू कौवा, हर बीमारी का इलाज गारंटी से किया जाता है।
सबसे पहला मरीज एक बुलबुल आती है। डॉक्टर कालू कौवे जी, मेरे पंख में शदीद दर्द है, मुझे दवा दे दें।
मैं अभी दवा देता हूँ।
कालू कौवा जल्दी से अपनी किताब खोलता है, जिस पर लिखा हुआ था कि दर्द वाली जगह को गर्माइश देने से दर्द कम हो जाता है।
जी तो बुलबुल, तुम ऐसा करो, घर जाकर पंख पर थोड़ा सा पेट्रोल लगाकर गरमाइश दो, फिर देखना तुम्हारा दर्द मिनटों में दूर हो जाएगा।
डॉक्टर कालू जी, कोई दवा या टीके की ज़रूरत तो नहीं है?
ना ना, मैंने डॉक्टरी पढ़ी है, मैं कोई छोटा मोटा डॉक्टर नहीं हूँ।
फिर बुलबुल घर चली जाती है और घर जाकर अपने पंख पर पेट्रोल लगाकर उसे आग के पास करती है। आग के पास करते ही बुलबुल के पंख को आग लग जाती है। बचाओ बचाओ, मैं जल गई, कोई मुझे बचाओ। थोड़ी दूर बैठी चिड़िया शोर सुनकर बुलबुल के घर आती है और बुलबुल के जलते हुए पंख पर पानी गिराती है। बच गई, मैं बच गई। चिड़िया, अगर तुम ना आती तो उस कालू कौवे डॉक्टर की वजह से मैं तो मर ही जाती आज। क्या हुआ बुलबुल, क्या तुम्हारे पंख को आग कालू कौवे डॉक्टर ने लगाई है? मेरे पंख में दर्द था, मैं उसके पास दवा लेने गई तो उसने कहा कि दर्द वाली जगह पर पेट्रोल लगाकर गर्माइश दो, और फिर ये सब हुआ। लगता है ये कालू कौवा भी जाली डिग्री लेकर ही डॉक्टर बना है। दो दिन बाद तोते के पेट में दर्द शुरू हो जाता है। उसकी पत्नी हरियाली तोती तोते को लेकर कालू कौवे डॉक्टर के पास जाती है। कौवे डॉक्टर, कौवे डॉक्टर, मेरे पति को बचा ले, मेरे पति के पेट में शदीद दर्द है।
मर गया, मैं मर गया डॉक्टर जी, बहुत दर्द है। अभी दर्द ठीक हो जाएगा।
कालू कौवा अपनी किताब खोलता है जिस पर लिखा हुआ था कि अगर पेट में दर्द हो तो उसे गरम-गरम कहवा बना कर दो, दर्द रुक जाएगा।
हरियाली, इसे घर जाकर गरम-गरम कहवा बना कर दो, कहवा पीने से इसके पेट का दर्द ठीक हो जाएगा। लाओ अब मेरी फीस दो और घर जाओ।
डॉक्टर कालू, फीस किस बात की? आपने कोई दवाई तो दी नहीं मुझे।
मैं यहाँ भीख मांगने के लिए नहीं बैठा, मेरी माँ ने लाखों खर्च किए हैं मेरी पढ़ाई पर।
ऐसे कालू कौवा किसी ना किसी तरह मरीजों से पैसे ले ही लेता और उन्हें कोई ना कोई मशवरा देकर घर भेज देता। एक दिन कबूतर अपनी पत्नी लूसी को लेकर कालू कौवे के क्लिनिक पर आता है।
वाह रे वाह, ये कबूतरी तो बहुत सुंदर है।
कालू कौवा मन ही मन में ऐसे सोचता है।
कबूतर, तुम बाहर जाओ, मैं तुम्हारी पत्नी को चेक करता हूँ। नहीं, मैं बाहर क्यों जाऊँ, तुम मेरे सामने ही चेक कर लो। मैं डॉक्टर हूँ, जो कहा है वो करो।
पति जी चले जाएं, थोड़ी देर आप बाहर चले जाएं। कबूतर बाहर चला जाता है।
ये कालू कौवा डॉक्टर मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा।
कबूतर अभी ये सोच ही रहा था कि उसकी पत्नी की आवाज आती है। पति जी, पति जी, जल्दी आए, ये कौवा मुझे छेड़ रहा है, इसने मुझे छूने की कोशिश की है। कबूतर जल्दी से क्लिनिक के अंदर जाता है।
म-म-, मैं तो बुखार चेक कर रहा था। मुझे पहले ही तेरी शक्ल देखकर लग रहा था कि तू डॉक्टर कम और नौसरबाज ज्यादा है। मैं छोड़ूंगा नहीं तुम्हें, देख लूंगा। चलो लूसी, हमें नहीं ऐसे फ्रॉडिया डॉक्टर से दवा लेनी।
कबूतर अपनी पत्नी लूसी को लेकर वहां से चला जाता है। घर जाकर कबूतर बहुत गुस्से में था।
ये कौवा डॉक्टर सबको उल्लू बना रहा है। मैंने बुलबुल की बात का विश्वास नहीं किया। मैना ने भी कहा कि मुझे ये डॉक्टर लगता ही नहीं है। मैं इसे सबके सामने नंगा करूंगा।
दूसरे दिन कबूतर जंगल में हेल्थ ऑफिसर के पास जाता है।
सर, हमारे जंगल में डॉक्टर कालू कौवे की डिग्री चेक करें। वो सबको जाली डॉक्टर बनकर लूट रहा है। मुझे पूरा विश्वास है उसकी डिग्री जाली है। आप चिंता ना करें, अगर उस जाली डॉक्टर की डिग्री जाली हुई तो उसे सजा जरूर मिले।
फिर कबूतर हेल्थ ऑफिसर को साथ लेकर कालू कौवे के क्लिनिक पर जाता है।
कहाँ है तेरी डिग्री, कहाँ है, दिखाओ मुझे। क, क, क्या हुआ जी?
हेल्थ ऑफिसर के साथ पुलिस देखकर कालू कौवा डर जाता है।
मैंने कहा जल्दी अपनी डिग्री दिखाओ।
कालू कौवा डरता डरता अपनी डिग्री दिखाता है जो जाली थी।
हम्म, तो ये है तुम्हारी डिग्री। पुलिस, पकड़ो इस दुष्ट कौवे को और ले जाओ पुलिस स्टेशन। ये जालिम मासूम पक्षियों की जिंदगियों से खेल रहा है। मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, माँ कसम मैं फिर कभी डॉक्टरी नहीं करूंगा। प्लीज मुझे छोड़ दो। अब तो पुलिस स्टेशन जाकर ही बात होगी।
फिर पुलिस कालू कौवे को पुलिस वैन में डालकर ले जाती है और उसे जेल में बंद कर देती है। चिड़िया बेटी, मुझे क्या खबर थी कि मेरा कालू मुझसे भी झूठ बोलेगा। मैं तो समझ रही थी कि मेरा कालू सच का डॉक्टर बन गया है। माँ जी, आप चिंता ना करें, अब तो पुलिस उसे डॉक्टर बनाकर ही छोड़ेगी। उधर जेल में पुलिस कौवे की खूब पिटाई करती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद। दूर किसी जंगल में गोरी कौवी नाम की एक झगड़ालू कौवी रहती थी। उसकी किसी से भी नहीं बनती थी। गोरी कौवी हर किसी से भी बात करते करते झगड़ा करने लगती थी। एक दिन गोरी कौवी अपने घर के बाहर बैठी हुई थी कि पड़ोसी चिड़िया उससे कहती है, अरे गोरी कौवी, क्या बात है, तेरी सेहत तो ठीक है, तुम कब से यहाँ बैठी हुई हो? सारे पक्षी दाना लेने गए हैं, जाओ तुम भी दाना ले आओ।
छोटी चिड़िया, मैं अपने घर के बाहर बैठी हुई हूँ, तुम्हें इससे क्या मतलब? मैं दाना लाऊं या ना लाऊं, तुम कौन होती हो मुझे ऐसा कहने वाली? अगर तुम्हें मेरी इतनी ही चिंता हो रही है तो जा, जाकर ला दे मुझे दाना। हरियाली तोती गुजरती हुई गौरी की बातें सुनकर वहाँ आ जाती है। चिड़िया छोड़ो इसे, ये कवि तो हर किसी से लड़ाई के मूड में ही रहती है, जब देखो इसके चेहरे पर बारह बजे रहते हैं। तू चल मेरे साथ, हम दाना लेने जाती हैं। जंगल में गोरी का पति कालू कौवा चिड़िया और हरियाली तोती को मिलता है। कौवे भैया, तुम्हारी पत्नी गोरी कौवी सुबह से घर के बाहर बैठी समय जाया कर रही थी। मैंने उसे समझाना चाहा तो उल्टा उसने मुझसे ही लड़ाई शुरू कर दी। कल गोरी ने मेरे घोंसले से दाना भी चुरा कर खाया था। कालू भैया, आप उसे समझा देना, मेरा मिट्ठू बहुत गुस्से वाला है। अगर फिर वो हमारे घोंसले की तरफ आई तो बात बढ़ जाएगी।
क्या करूं चिड़िया और हरियाली तोती, मैं भी अपनी पत्नी गोरी कौवी की इन हरकतों की वजह से बहुत तंग हूँ, मगर वो है कि समझने का नाम ही नहीं ले रही।
शाम को जब कालू कौवा घर जाता है तो दानों की थैली एक तरफ रखते हुए अपनी पत्नी गोरी कौवी से कहता है,
गोरी, तुम पड़ोसियों से झगड़ा क्यों करती हो?
लगा दी होगी उस सुंदर चिड़िया ने मेरी शिकायत तुमसे। अपने पीले पंख दिखा दिखा कर जब वो तुमसे बातें करती है तो बुरी लगती है वो मुझे।
और हरियाली के घोंसले से दाना क्यों चुराया था? फिर दोबारा वहां न जाना, अगर पकड़ी गई तो पूरा मोहल्ला पकड़ कर मारेगा तुझे।
मैं किसी से नहीं डरती, जिसने जो करना है वो करे। ऐसे गोरी कौवी कोई भी बात होती वो किसी की भी बात ना मानती। जब दूसरे दिन कालू कौवा दाना लेने जाता है तो गोरी चिड़िया के घर चली जाती है। बदमाश चिड़िया, तेरा क्या काम था मेरे पति से हंस हंस कर मेरी शिकायतें लगाने का? मैं जो भी करूं, आज के बाद अगर तूने मेरी बात में टांग फंसाई तो जान से मार दूंगी तुझे भी और तेरे इस छोटे से बच्चे को भी। चिड़िया गोरी कौवी से बहुत डर जाती है। नहीं नहीं गोरी बहन, जो हुआ बस मुझे उस पर माफ कर दो। मैं फिर कभी कालू कौवे से बात भी नहीं करूंगी। आप जो भी करो मुझे क्या। याद रखना, भूल ना जाना, वरना तू मेरे गुस्से को तो जानती ही है। फिर गोरी कौवी हरियाली तोती की तरफ जाती है। तोता और तोती दाना लेने गए हुए थे। मेरी शिकायत लगाई है हरियाली की बच्ची ने, उसका तो मैं घोंसला ही तोड़ दूंगी। ऐसा सोचकर गोरी कौवी हरियाली तोती का घोंसला तोड़ने लगती है। कबूतर उसे ऐसा करते हुए देख लेता है। वो भागकर तोते और तोती को बता देता है।
जल्दी जाओ तोते और तोती, जल्दी, गोरी कौवी तुम्हारा घोंसला तोड़ रही है, जल्दी जाओ।
तोता और तोती समय जाया किए बिना जल्दी से वहां से भागते हैं। उस बुरी कौवी ने हमारा घोंसला ही तोड़ दिया मिट्ठू जी, हमें बेघर कर दिया उसने।
वो बहुत बुरी कौवी है।
नहीं छोड़ूंगा, मैं उसे नहीं छोड़ूंगा।
गुस्से में तोता डंडा उठाकर कौवों के घर की तरफ जाता है।
निकलो बाहर गोरी कौवी, मैं छोड़ूंगा नहीं तुम्हें। आज तेरी इतनी हिम्मत, तूने मेरा घोंसला तोड़ा।
अब जा, जाकर बात कर मिट्ठू से।
शर्म करो कालू, मम्मा पक्षी थोड़ा मर्दों से बातें करती है। तुम जाओ और जाकर चोंच तोड़ दो उस मिट्ठू के बच्चे की।
बुरे काम तुम करो और लड़ाई मैं करूं, मुझसे नहीं होगा अब ये सब।
कालू कौवा बाहर जाता है।
यार मिट्ठू, मैं पाँव पकड़ता हूँ तुम्हारे, तुम जाओ, मैं उसे समझाऊंगा।
अब क्या फायदा उसे समझाने का, उसने मेरा घर तोड़ दिया है, मैं भी उसका घर तोड़कर ही जाऊंगा।
लड़ाई की आवाज सुनकर पड़ोसी चिड़िया भी वहां आ जाती है। मिट्ठू भैया, कालू का घर तोड़ देने से तुम्हारा घोंसला थोड़ी बन जाएगा।
मैं मदद करूंगा तुम्हारी, मैं कल तुम्हें नया घोंसला बनाने के लिए सूखे तिनके और घास ला दूंगा, तुम चिंता ना करो मिट्ठू।
मिट्ठू तोता चिड़िया की बात मान लेता है और वहां से चला जाता है। कालू कौवा घर चला जाता है। डरपोक कहीं का, डरपोक कालू कौवे, अगर मुझे पहले पता होता तुम इतने कमजोर कौवे हो तो मैं कभी तुमसे शादी ना करती।
चुप कर जाओ गौरी।
मैं क्यों चुप कर जाऊं? इससे तो अच्छा था मैं बुरे कौवे से शादी कर लेती, मेरी जगह लड़ तो लेता वो। बुरे का नाम सुनकर कालू कौवे को बहुत गुस्सा आ जाता है।
निकलो निकलो मेरे घर से, अभी के अभी निकलो।
कालू कौवा एक डंडा उठाकर गोरी के पंख पर मारता है।
मैं चुप हूँ और तुम होके बढ़ती ही चली जा रही हो। जाओ और अब जाकर बुरे कौवे के घर में ही रहो।
कालू, अब पंख ना उठाना, अगर अब उठाया तो मैं भी मारूंगी तुम्हें।
तू निकल, निकल इस घर से, मैं तुम्हें अब इस घर में नहीं रखूंगा।
धक्के दे देकर कालू कौवा गोरी को घर से निकाल देता है। गोरी कौवी गुस्से में दूसरे जंगल चली जाती है, जहां उसकी माँ के घर के पड़ोस में एक आवारा बुरा कौवा रहता था। माँ, बहुत मारा मुझे, कालू कौवे ने बहुत मारा है, उसने मुझे मार मार कर घर से निकाल दिया है। <laughs> गोरी बेटी, मुझे तेरी आदत का अच्छे से पता है, जो हुआ उसमें दोष तुम्हारा ही होगा। एक दाना देने की खातिर माँ तू ऐसा बोल रही है मुझे, मैं अभी बुरे को जाकर बताती हूँ। गोरी कौवी अपने पड़ोसी बुरे कौवे के घर जाती है। वो दरवाजे पर दस्तक देती है। अंदर से बुरे कौवे की पत्नी निकलती है। कौन कौन है जी आप? मैं बुरे से मिलने आई हूँ। मिलने आई हो? क्या मतलब? मैं, मेरी शादी से पहले मैं और बुरा मिलकर दूसरे कमजोर पक्षियों की धुलाई किया करते थे। वो दोस्त है मेरा। मगर अब बुरा बदल गया है, ना वो किसी का दोस्त है और ना अब वो किसी से लड़ाई करता है। मैं पत्नी हूँ उसकी, वो विदेश अपने बच्चों का दाना कमाने गया हुआ है।
गोरी निराश होकर माँ के घर वापस आती है तो उसकी भाभी उसे कहती है, गोरी कान खोलकर सुन ले तू, अब इस घर में तेरी कोई जगह नहीं है। मैंने और तेरे भाई ने बहुत मुश्किल से ये घर बनाया है और बहुत मुश्किल से तेरी शादी की थी। तुम अपने पति के पास अपने घर में जाओ। भाई चुप क्यों हो, आप कुछ बोलो भी, देख नहीं रहे हो भाभी मुझे घर से निकाल रही है। और माँ, माँ तू भी खामोश तमाशाई बनी हुई है।
पिंकी ने सच ही तो कहा है, तेरे जैसी के साथ कौन से कौन से रह सकता है, हर समय तुम दूसरों से लड़ाई करती हो।
सुन लिया तुमने, अब निकलो यहाँ से और अपने पति के पास जाओ। ये सब सुनकर गोरी कौवी रोती हुई वापस चली जाती है। कालू खामोशी से बैठा हुआ अखबार पढ़ रहा था। जब गोरी कौवी घर वापस जाती है, कौवा नजर चुराकर उसे देखता है। पति जी मुझे माफ कर दो, आज मुझे एहसास हो गया है कि मेरे जैसे झगड़ालू पक्षी का कोई भी नहीं बनता। कोई मुझ जैसे से बात करने को तैयार नहीं है। ये घर मेरा है और मुझे इज्जत मिलेगी तो इसी घर से मिलेगी। कालू मुस्कुराते हुए कहता है,
देर आई दुरुस्त आई, तुझे अकल तो आई। चल अब खाना बना, दोनों मिलकर खाते हैं और खुशियों भरी जिंदगी की शुरुआत करते हैं।
फिर गोरी सुधर जाती है और अपने पड़ोसियों से भी बना कर रखती है। चिड़िया बहन ले, ये खिचड़ी मैंने अपने पंखों से बनाई है। गोरी बहन आप ये लड्डू ले जाएं, बहुत स्वादिष्ट हैं ये लड्डू। फिर गोरी सबके साथ प्यार मोहब्बत से रहती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद।